ये मेरा आखिरी सवाल है <laughs> कि आ, हम जब ऐसा सोचते हैं that people are using us, वो हमारा गलत फ़ायदा उठा रहे हैं, और लेकिन देखिए हम बाहर वालों के लिए नहीं, हम कई बार फैमिली में ही ये सोच रहे होते हैं कि ये मुझे यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो अपने देखिए अगर कोई वाइफ है तो अपने हस्बैंड के लिए सोच सकती है कि इनके जो पेरेंट्स हैं हस्बैंड के, देखिए इन्हें कैसे यूज़ कर रहे हैं, या फिर बच्चा है तो हम ये भी सोच सकते हैं, कई लोग ये भी सोचते हैं देखो ये बच्चा जब इसे काम होता है तब मेरे पास आता है, माँ सोचेगी, और वैसे नहीं आता है। तो ऐसे हम कई बार सोचते हैं, हमारे मन में क्वेश्चन तो है हम, लेकिन हम किसी से डिस्कस नहीं करते। तो आज हम इस क्वेश्चन का आंसर मैं ज़रूर जानना चाहूँगी कि इससे हम कैसे मुक्ति पाएँ इस चीज़ से कि पीपल आर यूजिंग अस, तो क्या सच में लोग हमारा यूज़ करते हैं?
जहाँ तक प्रश्न है क्या मुझे यूज किया जा रहा है, तो ये बहुत ही सुपरफिशियल एक ऑब्जर्वेशन है। सतही तौर पे व्यक्ति को ऐसा महसूस हो, हो रहा है, वो बहुत गहराई में उसमें गया नहीं है। अन्यथा आप ये देखें कि आप हैं कौन जो आपको यूज किया जा रहा, आपकी सत्ता क्या है, आपकी ताकत क्या है, आप हैं क्या। वो तो ऐसी स्थिति है कि जैसे वो काठ की कठपुतलियाँ जो सूत्रधार नचाता है स्टेज पर, प्लेटफॉर्म पर, तो स्टेज पे वो नचा रहा, लेकिन हर कठपुतली सूत्रधार के उंगलियों से, धागे से बनी हुई है। जैसे जैसे वो धागा चला खींचता है, वैसे वैसे कठपुतलियाँ नाच कर रही हैं। लोग तो तालियां पीटेंगे कि कठपुतली का नाच बहुत अच्छा हुआ, लेकिन उनको वो पर्दे के पीछे सूत्रधार नहीं दिख रहा है कि कठपुतलियां तो निर्जीव थीं, ये भला क्या नृत्य करती, इन्हें नचाने वाला कोई पर्दे के पीछे है जिसके इशारे से ये सारा खेल हो रहा। तो एक तो हम ये मान के चलें कि परमात्मा हमसे वो खेल खिला रहा है, परमात्मा हमसे नृत्य करा रहा है। हम भला, हमारी ताकत क्या थी, हमारी औकात क्या थी, मैं था ही कौन कि हम दुनिया को हम मैं कुछ कर पाता। तो जीवन के पीछे, जगत के पीछे, स्वयं के क्रियाकलाप के पीछे परमात्मा के अदृश्य हाथों को देखें कि परमात्मा के अदृश्य हाथ हैं, वो हमसे ये सब खेल खिला रहे हैं। दूसरी बात, जहाँ यूज करने की बात है, अभी हम जैसा कह रहे थे कि हम जैसा बीज से कहो, परमात्मा से कहो, हमारे जीवन में वही कई गुना हमको वापस मिलने वाला है। तो जो मिलने वाला है वो हम अपने लिए भी बीज बो रहे हैं, उसमें उनको, उनके ऊपर कौन सा हमने एहसान किया है कि उनके लिए हमने किसी के लिए कुछ किया है। हमने जो अच्छा बीज बोया हमें अच्छाइयाँ मिलेंगी, हमने जो सुख का बीज बोया वो सुख मिलेगा, मान का बीज बोया वो मान मिलेगा। वो उसमें एक कबीर का रहीम या कब, रहीम, रहीम का है, रहीम माने ये तन खेत है, मनसा भयो किसान और पाप पुण्य दो बीज है, बोए सो होए निदान। कहते हैं ये हमारा शरीर खेत है और हमारा मन जो है वो पाप पुण्य के बीज बो रहा, और जैसे पाप पुण्य के हम बीज बो रहे हैं वही कई गुना हम वापस मिल रहे हैं। तो हम जैसा अपने शरीर से, विचारों से, अपनी कर्म से, स्वभाव संस्कार से, मन से, वाणी से जैसे कर्म करते हैं वही हमें कई गुना वापस मिलते हैं। इसलिए कभी भी मन में ये भाव ना लाओ कि हम किसी के लिए एक बड़ा उपकार कर रहे हैं। कभी भी आप देखो, जैसे एक घर पे पोस्टमैन आता और हर महीने वो दस हज़ार रुपये महीना लाख दे जाता, और ऐसे एक नहीं दस परिवारों में वो गांव में देने आता दस दस हज़ार। अब अगर पोस्टमैन रिटायर हो तो वो ये चिंता नहीं करता कि अब इनका मेंढर कौन लाएगा। उसे मालूम है कि मैं नहीं दे रहा था, कोई भेजने वाला है तो कोई पाने वाला मेरे हाथों से सिर्फ दिया गया है। और अगर हम रिटायर हो गए तो हमारी जगह कोई और पोस्टमैन आ जाएगा, वो देने लगेगा। तो जब तक वो भेजने वाला है भेज रहा है, पाने वाला पाएगा, हाथ बदल जाते हैं। ऐसे ही परमात्मा देने वाला है और हमारे हाथों से दिलाया है। आज जिन हाथों से हम भला कर रहे हैं उन हाथों से शायद हमारी स्थिति होती कि हम किसी को दे रहे हैं तो हमारी स्थिति उल्टी होती, लेने की स्थिति होती, हम दाता ना होके भिखारी होते। तो आज परमात्मा मुझे दाता बनने का जो सम्मान दे रहा है वो उसकी कृपा है कि उसने हमें दाता बनने का सम्मान दिया कि मैं किसी को कुछ दे रहा। बात उल्टी हो जाती कि मैं खुद भिखारी होता और हम किसी के सामने हाथ फैलाए होते। तो उसके पीछे परमात्मा की करुणा देखो, उसकी कृपा देखो और उसके अदृश्य हाथों को पहचानो कि उसने मुझसे इस योग्य समझा कि मेरे हाथों से कुछ शुभ काम हो जाए, अच्छे काम हो जाए। और शरीर तो आज है, कल वृद्धावस्था आएगी, मौत भी आएगी। धन आज है, कल निर्धनता भी आ सकती। लेकिन जो दूसरों से हमने जो आशीर्वाद लिए हैं, दुआएं लिए हैं, वो दुआएं ऐसी हैं, वो पुण्य की पूंजी ऐसी है जो मेरे जीवन में यहाँ भी काम आती हैं और अगले जन्म में भी वो दुआएं हमारे साथ जाएंगी, हमें काम आएंगी। तो कम से कम किसी के प्रति ये भाव ना देखो कि कोई मुझे यूज कर रहा है, अन्यथा हम तो भगवान ये शिकायत करने लगे कि तुम सब हमें यूज कर रहे हो, भग, हम भगवान को यूज कर रहे हैं। तो भगवान ने कभी नहीं सोचा कि तुम हमको ये, भगवान तो बड़ी करुणा से लुटा रहा है, बड़ी करुणा से दे रहा है, कृपा से दे रहा है, उदारता से दे रहा है। लेकिन हमारी जो हृदय की संकीर्णता है, विचार का संकुचित होना है, वो हमें ऐसा लगता है कि हमने थोड़ा किसी के साथ कर दिया तो लोग मेरे एहसान को माने, लोग जो है उसकी बहुत ज़्यादा वाहवाही करें। ऐसा कुछ नहीं है। ये मान के चलो कि बड़ी कृपा हुई कि भगवान हमारे हाथों से कुछ शुभ कराया, पुण्य का काम कराया और हमें इस योग्य समझा कि वो हमें सम्मान मिला, हमारे हाथों से कुछ भले काम हुए, दुआएं हमें लोगों की मिली। तो किसी के प्रति कभी भी कोई व्यक्ति हो, गुलाब तो <coughs> सुगंधी है तो सुगंधी ही देगा। हमारे अंदर करुणा का भाव है, प्रेम का भाव है, तो हम तो परोपकार ही करेंगे, हम किसी का अहित नहीं करेंगे, किसी का अमंगल नहीं करेंगे, किसी को कष्ट नहीं देंगे। इसलिए कभी भी ये बात लानी ही नहीं चाहिए कि कोई व्यक्ति मुझे यूज कर रहा है। हम कोई हमें यूज नहीं कर रहा है, हम अपने ही कर्म आगे के अच्छे बना रहे हैं, <coughs> अपने लिए बीज बो रहे हैं, और जो बीज आज हम बन बोए हैं वो कई गुना कुदरत से, प्रकृति से, परमात्मा से हमें वापस मिलने। आज जो हमें, आज जो भी मैं हूँ, वे पिछले कर्मों का फल है कि हमने पिछले अच्छे कर्म किए थे, आज भगवान ने मुझे इस अवस्था में यहाँ रखा है कि मेरे हाथों से कुछ आग आज कर रहे हैं, वो हमें फिर कई गुना वापस मिलने वाले हैं। तो कभी भी ऐसा भाव मन में मत लाओ कि हमें कोई यूज कर रहा है। परमात्मा, हम परमात्मा को यूज, परमात्मा ही हमारे क्रियाकलापों में उतर रहा है। सांस दी है तो परमात्मा ने दी है, अगर सांस ना होती, हवा ना होती तो कोई कर्म कर पाते? <coughs> परमात्मा ने अन्न ना दिया होता तो बिना अन्न का भोजन के बिना क्या जीवन चलता? तो जो हम कर रहे हैं वो परमात्मा का ही हाथ था कि उसने हमें श्वास लेने के लिए हवा दी, खाने के लिए अन्न दिया, सूर्य की रोशनी दी। अगर ये सब कुछ ना होता तो क्या शरीर से कुछ कर्म हो पाता? तो भगवान कह सकता है कि तुम नहीं कर रहे, हमारी भी हिस्सेदारी, हमारी भी पार्टनरशिप है। अगर हम श्वास ना देते तो तुम कुछ नहीं कर पाते। तो ये सब उसकी कृपा है, उसकी करुणा है कि उसने हमें इसी योग्य बनाया है कि मेरे जीवन में कुछ लोगों के साथ हम पुण्य कर सकें, दुआएं अर्जित कर सकें, और परमात्मा हम हमारे आज के कर्म हमें भविष्य में, जो भविष्य में आज आगे या अगले जन्म में मिलेंगे, ये उसकी कृपा है। तो कभी भी अपने अंदर ये अहंकार ना पालें कि मैं कुछ, कोई हमें यूज कर रहा है। उसकी कृपा है, करुणा है कि भगवान ने हमें इसलिए इतना योग्य बनाया कि मैं किसी के लिए कुछ कर सकूं।